हाय फ्रेंड, मैं ranjeet prasad आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Ranjeet Prasad CNC basic पर। दोस्तों, आज का वीडियो का टॉपिक है calculation of acme thread, यानी कि acme thread किस तरह से कैलकुलेट करेंगे उसी के बारे में आज हम लोग फुल डिस्कस करेंगे। दोस्तों, आप लोगों को बता दूं कि ये पार्ट 85 वीडियो है। यदि पिछला वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो उस वीडियो को जा कर के जरूर देखिएगा। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जा कर के जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले हम लोग ड्राइंग समझ लेते हैं। ये ड्राइंग आप लोगों के सामने है जो कि साफ साफ दिखाई दे रहा है। दोस्तों, यहाँ से यहाँ तक इसको थ्रेड डेप्थ कहते हैं और इसका जो एंगल होता है 29 डिग्री का होता है। इसका हाफ कर देंगे, यानी यहाँ से यहाँ तक इसका एंगल होगा 14.5 डिग्री। ठीक है दोस्तों, और इस पॉइंट से इस पॉइंट को हम लोग मेजर पिच कहते हैं और इस पॉइंट से इस पॉइंट तक को माइनर डाया कहते हैं। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा है इस पॉइंट से इस पॉइंट को मेजर डाया या इसको दूसरा नाम से कहते हैं नॉमिनल साइज। ठीक है दोस्तों, मेजर डाया को नॉमिनल साइज भी कहते हैं और इस पॉइंट से इस पॉइंट तक को इसको माइनर पिच कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ कि ये ड्राइंग आप लोग को बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अब चलिए दोस्तों, इसका नोमेनक्लेचर देखते हैं। इसका नोमेनक्लेचर ऑलरेडी ड्राइंग में दिया रहेगा। नोमेनक्लेचर क्या होता है इसको आप लोग को हम समझाते हैं। दोस्तों, नोमेनक्लेचर ये होता है जिससे कि इससे हमको सारी जानकारी हमें मिल जाती है कि हमें 1 इंच का थ्रेड बनाना है या 2 इंच का थ्रेड बनाना है, थ्रेड का स्टाइल क्या होगा, कौन सा साइज में बनाएंगे, ये सारे डिटेल्स नोमेनक्लेचर में दिया रहता है। ठीक है दोस्तों, अब जैसे यहाँ पे देखिए 1-5 acme-2G, ये नोमेनक्लेचर में ऑलरेडी दिया रहेगा, यानी कि ड्राइंग में ये ऑलरेडी दिया रहेगा। अब इसका मीनिंग होता है, इसका मीनिंग हम लोग समझ लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों 1 मीन्स ये डिनोट करता है कि 1 इक्वल टू 1 इंच, यानी कि 1 इंच का थ्रेड हमें बनाना है, इसका नॉमिनल साइज होता है। ठीक है दोस्तों, और फिर यहाँ पे आप लोग को 5 दिखाई दे रहा है, 5 equal to TPI, TPI means thread per inch, यानी कि 1 इंच में टोटल 5 थ्रेड बनेंगे। ठीक है दोस्तों, इसी TPI की मदद से हम लोग इसका पिच भी कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे, देखिए यहाँ पे 1/5 इक्वल टू 0.2 इंच पिच। ठीक है दोस्तों, ये जो पिच निकला है 0.2, ये इंच में आया। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे ये जो एक्मी दिखाई दे रहा है, एक्मी इसका मतलब होता है थ्रेड टाइप, यानी कि ये किस टाइप का हमने थ्रेड बनाना है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे 2G यानी 2 डिनोट करता है क्लास को और G denote करता है जनरल पर्पस। ठीक है दोस्तों, ये जनरल पर्पस का। अब ये आप लोगों का नोमेनक्लेचर समझ में आ गया। अब देखिए 2G external thread बनाने के लिए जो जो डाटा हमें चाहिए उस डाटा को मैं यहाँ पे लिख रखा हूँ। जैसे यहाँ पे देखिए मेजर डाया, मेजर डाया यानी कि यहाँ ऑलरेडी आप लोग को दिखाया गया है कि 1 इंच, यानी कि इसका मेजर डाया 1 इंच है। ठीक है दोस्तों, इसका माइनर डाया 0.78 इंच ये चार्ट में दिया रहेगा, ये वैल्यू चार्ट से निकालते हैं। ठीक है दोस्तों, और ये पिच 0.2 ये भी अपना चार्ट में दिया रहता है। यहाँ पे ऑलरेडी 0.2 किस तरह से पिच निकाला है यहाँ पे आप लोगों को दिखा दिया दोस्तों कि 1/5 इक्वल टू 0.2 ये पिच अपना होता है, उसी को यहाँ पे पिच यहाँ पे हम लोगों ने डिनोट किया है 0.2। ठीक है दोस्तों, और thread डेप्थ ये भी चार्ट में दिया रहेगा, इसका thread डेप्थ कितना होता है 0.1, ये ऑलरेडी चार्ट में दिया रहेगा, मैं चार्ट आप लोग को दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए जितने भी डायमेंशन यहाँ पे दिए हैं ये सारे इंच में है। अब इसे हमें mm में कैलकुलेट करना है। mm में कन्वर्ट करने के लिए हम इसे 25.4 से मल्टीप्लाई करते हैं। 25.4 से मल्टीप्लाई करने पर 25, इसको देखिए 1 इंच इंटू 25.4 इक्वल टू 25.4 mm। ठीक है दोस्तों, फिर इसको 0.78 इंच इसको 25.4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको ये आएगा 19.812 mm। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट 0.2 इंटू 25.4 इसको mm में कन्वर्ट किए तो ये आया 5.08 mm। ठीक है, next thread depth 0.1 into 25.4 इसको mm में कन्वर्ट किए तो 2.54 आया। ठीक है दोस्तों, 2.54 को mm माइक्रोन में कन्वर्ट करने के लिए 2.54 इंटू 1000 से मल्टीप्लाई किए तो ये आया 2540। ठीक है दोस्तों, ये वैल्यू आया माइक्रोन में। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को कैलकुलेशन बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अब चलिए इसी कैलकुलेशन के मदद से हम लोग एक प्रोग्राम बनाते हैं। ठीक है दोस्तों, जो कि G76 use करके थ्रेडिंग साइकिल का प्रोग्राम बनाएंगे। तो देखिए दोस्तों, मैं प्रोग्राम ऑलरेडी बना चुका हूँ। ये प्रोग्राम आप लोगों के सामने है। यहाँ पे देखिए 0505, इसका मतलब होता है दोस्तों ये टूल नंबर होता है और ये ऑफसेट पेज होता है। और M03 यानी spindle rotate clockwise direction, S350 G97 यानी कि स्पिंडल स्पीड को कांस्टेंट रखें 350। ठीक है, अपना स्पिंडल स्पीड है 350 और G97 यानी कि स्पिंडल स्पीड अपना कांस्टेंट है। उसके बाद G00 rapid travel में टूल को कॉल किया X25.4। X25.4 क्यों? क्योंकि ये अपना 1 इंच का है तो 1 इंच यानी कि 25.4, इसलिए इसको X में 25.4 और Z 5.08, Z 5.08 क्यों रखे दोस्तों? अब देखिए यहाँ पे मैं आप लोगों को ड्राइंग से सपोज ये इस तरह से अपना कंपोनेंट है। ठीक है, आप लोग को यहाँ पे दिखाई दे रहा है इस तरह से अपना कंपोनेंट है। ठीक है, ये अपना जीरो होता है, लेकिन टूल स्टार्ट होगा यहाँ से, टूल स्टार्ट होगा यहाँ से। यहाँ से क्यों स्टार्ट होगा? क्योंकि जितना अपना पिच होता है उसी का मल्टीप्लाई होता है। ठीक है दोस्तों, अपना जितना पिच रहेगा उसी का मल्टीप्लाई इसका डिस्टेंस रखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप लोगों को साफ साफ दिखाई दे रहा है कि Z 5.08 यानी कि ये इसका जो पिच है पिच के बराबर या उससे डबल, यानी कि पिच का मल्टीप्लिकेशन जितना होता है उसी का डिस्टेंस में इसको टूल को खड़ा करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा है कि Z 5.08 यानी कि टूल ये 0 होता है, यहाँ से 5.08 पर दूर में टूल खड़ा है। ठीक है दोस्तों, अब M08 यानी कि कूलेंट ऑन कर दिया। ठीक है, नेक्स्ट G76, G76 means होता है दोस्तों ये first block of threading cycle, threading cycle का फर्स्ट ब्लॉक होता है। P04, यहाँ पे दोस्तों देखिए P denote करता है नंबर ऑफ स्प्रिंग पासेस। यहाँ पे लिखा हूँ 04, 04 मीन्स होता है यहाँ पे जो भी वैल्यू दूंगा डबल डिजिट में दूंगा, सिंगल डिजिट में नहीं होता। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो भी वैल्यू होगा डबल डिजिट में होगा। तो यहाँ पे P04 इसका मतलब होता है दोस्तों कि नंबर ऑफ स्प्रिंग पासेस, यानी कि कितने बार में अपना थ्रेड कंप्लीट हो जाएगा, ये इसको डिनोट करता है। और 00 ये थ्रेड रन आउट होता है, और 29 ये थ्रेड एंगल को डिनोट करता है। और Q100, Q100, Q means क्या होता है दोस्तों? Q means होता है डेप्थ ऑफ नॉर्मल कट। ये डेप्थ ऑफ नॉर्मल कट को डिनोट करता है, यानी कि प्रत्येक पास में कितना कट लेगा इसको Q denote करता है। और R 0.1, R 0.1 means होता है फिनिशिंग अलाउंस, यानी कि फिनिश के लिए हमने कितना मेटेरियल रखा ये R इसको डिनोट करता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे 0.1 यानी कि 100 माइक्रॉन यहाँ पे फिनिश के लिए अलाउंस रखे हैं। ठीक है, नेक्स्ट G76, G76 होता है थ्रेडिंग साइकिल का सेकेंड ब्लॉक। और X 19.812 ये किस तरह से है दोस्तों, इसको देखते हैं कि 19.812 इसका कैलकुलेशन हम लोग देखते हैं दोस्तों। यहाँ पे ये x denote करता है माइनर डाया को। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे माइनर डाया देखिए, यहाँ पे कैलकुलेट करके आप लोगों को बताए थे कि इसका माइनर डाया होता है, यहाँ पे 0.78 इंटू 25.4 से मल्टीप्लाई किए तो मल्टीप्लाई करने पर कितना है 19.812, तो यही माइनर डाया जितना है यहाँ पे पुट कर दिए। ठीक है दोस्तों, यानी कि x minor dia को डिनोट करता है 19.812 और z -25, z -25 यानी कि z length को डिनोट करता है कि इसका लेंथ, थ्रेड का जो लेंथ है 25 है। और P 2540, यहाँ पे P denote करता है थ्रेड डेप्थ को। ठीक है दोस्तों, 2540 किस तरह से है यहाँ पे देखिए दोस्तों, आप लोग ऑलरेडी कैलकुलेट करके यहाँ पे बता दिया कि 2.54 इंटू 1000 से मल्टीप्लाई, क्योंकि ये माइक्रोन में वैल्यू चाहिए इसलिए 1000 से मल्टीप्लाई किए तो ये आया 2540। ठीक है दोस्तों, यानी कि ये आप लोगों को समझ में आ गया कि P 2540 किस तरह से है, ये आप लोग को ऑलरेडी समझ में आ गया। और Q 200, यहाँ पे Q denote करता है डेप्थ ऑफ फर्स्ट कट। याद रखिए जब भी डेप्थ ऑफ फर्स्ट कट देते हैं तो वो थोड़ा ज़्यादा डेप्थ ऑफ कट देते हैं, क्योंकि बार बार टूल उसी पर रोटेट होगा, इसलिए यहाँ पे डेप्थ ऑफ कट यहाँ पे 200 माइक्रोन रखे हैं। और F 5.08, F means feed होता है, फीड उतना ही रखेंगे जितना अपना पिच होता है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से अपना साइकिल प्रोग्राम का ब्लॉक कंप्लीट हुआ। और यहाँ पे G00 X100 Z50, यानी कि X को 100 पर रैपिड में ऊपर उठा लिए, Z को बाहर निकाल लिए, और G28 U 0.0 W 0.0 यानी टूल को होम पोजीशन में भेज दिए, और M05 M09 यानी स्पिंडल स्टॉप कूलेंट ऑफ, और M30 means program end and reset. दोस्तों आशा करता हूँ कि ये प्रोग्राम बहुत अच्छी तरह से आप लोग को समझ में आ गया होगा। दोस्तों I hope कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, और यदि आप मेरे नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और यदि आप चाहते हैं कि ऐसे वीडियो और पाए तो बगल में लगे घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मैं जैसे ही अपना वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप लोगों तक पहुंच जाए। तो दोस्तों इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त लेता हूं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।